दोस्तों, आज की कहानी है मम्मी जी आप खाना क्यों खिला रही हो। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो।
मयूरी सुबह से लैपटॉप खोले बैठी थी। दोपहर होने को आई, सर्वर डाउन होने के कारण कुछ रुकावट आ गई। भूख भी बहुत तेज लग रही और काम भी इतना जरूरी कि छोड़कर उठा नहीं जा सकता। दिमाग बना गया, एक तो काम नहीं हो पा रहा, ऊपर से पेट भूख भूख चिल्ला रहा।
खाना मांग भी नहीं सकती। अभी नई नई शादी हुई थी। अभी मयूरी की शादी इसी लॉकडाउन में ही अपने मनपसंद साथी रंजत के साथ हुई थी। दोनों एक ही कंपनी में होने के कारण एक दूसरे को पसंद करते थे। दोनों के ही माता पिता ने आपसी सहमति से एक दूसरे को जीवन साथी बनाने की स्वीकृति प्रदान कर दी।
अब तो जैसे दोनों ही आसमान में उड़ने लगे, क्योंकि दोनों को ही अपने माता पिता से ये उम्मीद नहीं थी कि वो लोग इस अंतर्जातीय रिश्ते के लिए इतनी सहजता से तैयार हो जाएंगे। खैर, मयूरी रंजत की दुल्हन बनकर अपनी ससुराल की दहलीज पर पहुंच गई। रंजत के परिवार के सभी लोग बहुत सुलझे हुए विचारों के थे और मयूरी को उन सबके साथ सामंजस्य बिठाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। वर्क फ्रॉम होम चल रहा था तो मयूरी और रंजत दोनों ही सुबह नौ बजे अपना अपना लैपटॉप लेकर बैठ जाती और मयूरी की सासू माँ बड़े प्रेम से रसोई संभाल लेती। हालांकि मयूरी को बड़ा अजीब भी लगता है कि सुबह वो सासू माँ की किसी भी कार्य में मदद नहीं कर पाती, लेकिन शाम को उनका हाथ बढ़ाने का पूरा पूरा प्रयास करती। सासू माँ इतने में ही प्रसन्न हो जाती कि चलो सुबह न सही लेकिन बहू शाम को तो रसोई संभालवाती हैं। आज जब सर्वर डाउन हो गया तो रंजत ने कहा, मयूरी चलो मम्मी खाना खाने के लिए बुला रही हैं। हाँ रंजत, भूख तो बहुत जोर से लग रही है, लेकिन अभी तुम चले जाओ, मुझे तो अभी समय लगेगा, मैं कुछ सहायता कर सकता हूँ। नहीं रंजत, मुझे ही संभालना पड़ेगा तो फिर मैं भी बाद में ही खा लूँगा।
कैसी बात करते हो आप, आपको पता है कि मम्मी जी भी अभी तक भूखी बैठी होगी जब तक हम लोग नहीं नीचे जाते। मम्मी जी भी कहाँ खाना खाती है, उन लोगों का कमरा छत पर ही था। यहाँ ये तो मैंने सोचा ही नहीं, चलो मैं तुम्हारे लिए ऊपर ही कुछ ले आऊँगा। इतना कहकर रंजत चला गया। रंजत बेटा मयूरी कहाँ है? मम्मी उसके काम में कुछ दिक्कत आ गई, वो बाद में खा लेगी, आप खा लीजिए। ऐसा कैसे हो सकता है कि बच्चे भूखे प्यासे बैठे रहे और माँ खाना खुद खा ले। मुझे पता है कि मयूरी के भी बहुत तेज भूख लगी होगी, सुबह भी हड़बड़ी में बस थोड़ा सा ही खाया था। और रंजत को खाना देने के बाद सासू माँ ने अपना और मयूरी का खाना निकाला और छत पर लेकर चली गई। अरे मम्मी जी आप क्यों परेशान हुई और खाना लेकर आ गई, मैं खुद ही थोड़ी बार देर बाद नीचे आ जाती। क्यों बेटा, माँ बेटे के खाने के लिए खाना पहुंचा सकती हैं तो बेटी के लिए क्यों नहीं? और मैं भी तो तुम्हारे साथ ही खाऊंगी। लेकिन मम्मी जी मेरा हाथ भी तो अभी खाली नहीं है। मैं क्या हुआ, मैं तुम्हें अपने हाथों से ही खिला दूंगी। मयूरी की आंखों में आंसू आ गए। इतनी प्यारी भी सासू माँ हो सकती। और सासू माँ अपने हाथ से एक एक कौर बनाकर बड़े प्रेम से बहू रानी को खिलाते खिलाते खुद भी साथ में खाने लगी।